दोस्तों जब भी कोई अदर बंदा मेरे फ़ोन में मेरे व्हाट्सअप को ओपन करने की कोशिश करता है ना, तो यहाँ पर कैलकुलेटर ओपन हो जाता है। एंड अगर फेसबुक को ओपन करने की कोशिश करता है ना, तो यहाँ पर कैलेंडर ओपन हो जाता है। एंड अगर आप एक एंड्रॉइड यूज़र हो then ये वीडियो आप लोगों के लिए। एंड इस वीडियो को डेफिनेटली से पूरा एंड तक देखना बिना स्किप किए, because आज की इस वीडियो में एक नहीं दो नहीं बल्कि टोटल 7 घातक न्यू एंड्रॉइड एप्लीकेशंस लेकर आया हूँ, जिसका यूज़ करोगे तो आप एक एंड्रॉइड प्रो यूज़र बन जाओगे। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा कमाल का और इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो बिना स्किप के पूरा देखना। तो चलिए फटाफट शुरू करते हैं। ओके, तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि आप अपने एंड्रॉइड फ़ोन में Windows 7 को कैसे यूज़ कर सकते हो। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो, मैं अपने फ़ोन में Windows 7 को स्टार्ट कर रहा हूँ। यहाँ पर स्टार्टिंग एनिमेशन कुछ इस तरह से आपको दिख रहा होगा। जस्ट यहाँ पर मैं लॉगिन करूँगा एंड यहाँ पर देख सकते हो मेरे एंड्रॉइड फ़ोन में Windows 7 यहाँ पर ओपन हो चुका है। इस Windows 7 में आपको इसका खुद का एक स्टोरेज देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको कंप्यूटर वाले ऑप्शन पर टैप करना, स्टोरेज पर जाओगे तो यहाँ पर आपको इसका खुद का स्टोरेज देखने को मिलेगा 63 GB का। एंड अगर आप यहाँ पर स्क्रीन पर होल्ड करोगे, पर्सनलाइज पर टैप करोगे, तो यहाँ पर से आप Mac OS या फिर Chrome OS को भी रन कर सकते हो। एंड दोस्तों आप इस Windows 7 में सारे गेम्स को भी एक्सेस कर पाओगे। जो जो आप गेम्स PC में खेलते थे ना, वो आप अपने एंड्रॉइड फोन में इस Windows 7 को यूज़ करके यहाँ पर से गेम वगैरह खेल सकते हो। जैसे कि यहाँ पर आपको दिख रहा होगा सारा कुछ। एंड दोस्तों यहाँ पर ये आपको एंड्रॉइड फोन में सारा का सारा आपको Windows 7 का वाइब देगा, जैसे कि logo, boot animation, login screen, desktop, task bar, start menu and shut down the PC। Okay, तो अब हम बात कर लेते हैं, अगर आपके फ़ोन को भी कोई दूसरा बंदा सीक्रेटली लेकर आपके फ़ोन में व्हाट्सअप को या फिर कोई भी अदर एप्लीकेशन को ओपन करता है, यूज़ करता है, तो अब नहीं कर पाएगा। Because अगर वो व्हाट्सअप को ओपन करेगा तो कुछ और एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा एंड वो कंफ्यूज हो जाएगा। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको अपने व्हाट्सअप का या फिर कोई भी एप्लीकेशन का आइकन को चेंज कर सकते हो। तो उसके लिए आपको अपने फ़ोन में एक सीक्रेट एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना, जिसका नाम है Xicon Changer. Play Store से जाकर के डाउनलोड कर लेना। उसके बाद इस एप्लीकेशन को ओपन करना। यहाँ पर से आप अपने एप्लीकेशन का आइकन को चेंज कर सकते हो। जैसे कि मैं चाहता हूँ कि अगर मेरे फ़ोन के क्रोम ब्राउजर को कोई ओपन करे तो यहाँ पर क्लॉक एप्लीकेशन ओपन हो जाए। तो उसके लिए यहाँ पर मैं क्लॉक एप्लीकेशन को सबसे पहले सिलेक्ट करूँगा एंड यहाँ पर से मैं इसका आइकन चेंज करूँगा। जैसे कि इसका आइकन चेंज करके क्रोम ब्राउजर का आइकन सेलेक्ट कर लूँगा एंड यहाँ पर आपको नाम भी चेंज कर देना, जैसे क्लॉक से क्रोम चेंज कर देना। एंड उसके बाद यहाँ पर आपको और भी डिफरेंट टाइप्स के ये इमेज वगैरह भी सेट कर सकते हो या फिर दूसरे टाइप का आइकन्स भी सेट कर सकते हो। That's it, आपको सारा काम हो जाएगा। एंड उसके बाद ऊपर में ओके का बटन पर टैप कर देना, आपका काम हो जाएगा। एंड उससे भी ज़रूरी एक काम करना होगा, आपको अपने फ़ोन के होम पेज से अपने ओरिजिनल क्रोम को यहाँ पर से रिमूव कर लेना। उसके बाद अगर आपके फ़ोन में कोई भी अदर पर्सन आपके फ़ोन से क्रोम ब्राउजर को अगर ओपन करेगा ना, तो यहाँ पर क्लॉक एप्लीकेशन ओपन होगा। तो इससे आप अपने व्हाट्सअप को या फिर इंस्टाग्राम को या फिर कोई भी एप्लीकेशन का आइकन चेंज करके आप दूसरों के साथ अपने एप्लीकेशंस के अपने व्हाट्सअप को सेफ रख सकते हो। तो ज़रूर से ज़रूर इस एप्लीकेशन को ट्राई करना, बहुत ही ज़्यादा कमाल का और यूजफुल है। ओके, तो अब हम बात कर लेते हैं, अगर मेरे फ़ोन को कोई भी बंदा सीक्रेटली लेकर अनलॉक करके कोई भी एप्लीकेशन यूज़ करता है, चाहे व्हाट्सअप हो या फिर इंस्टाग्राम हो या फिर टेलीग्राम हो, जो भी एप्लीकेशन यूज़ करता है ना तो उसका फोटो एंड उसकी एक्टिविटीज़ यहाँ पर सेव हो जाती है। एंड मैं ये चेक कर सकता हूँ बाद में कि कोई उसने कौन कौन से एप्लीकेशन को यूज़ किया एंड उसकी फोटो भी देख सकते हो भाई किसने यूज़ किया मेरे फ़ोन को। उसके लिए आपको प्ले स्टोर से इस सीक्रेट एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना। उसके बाद इसको ओपन करना, यहाँ पर आपको इसके सारी परमिशन अलाउ वगैरह कर देनी है। करने के बाद यहाँ पर आपको होम पेज में एक ऑप्शन देखने को मिलेगा यहाँ पावर का, जस्ट इसको इनेबल कर दो, that's it, आपका काम हो जाएगा। एंड आपका फ़ोन कभी भी यहाँ लॉक रहेगा, कोई भी बंदा अगर सीक्रेटली उसको अनलॉक करेगा, यूज़ करेगा, जो भी एप्लीकेशन यूज़ करेगा, चाहे व्हाट्सअप हो या फिर इंस्टाग्राम, जो भी एप्लीकेशन अगर आपके फ़ोन में उसने यूज़ किया ना तो उसका सीक्रेटली एक फ़ोटो क्लिक होकर उस एप्लीकेशन में सेव हो जाता है। एंड यहाँ पर सारी एक्टिविटीज़ भी सेव हो जाएंगी, भाई उसने आपके फ़ोन में कौन कौन से एप्लीकेशन को यूज़ किया एंड सारी चीज़ें आप उसको वहाँ पर देख सकते हो एंड रंगे हाथों आप उसको पकड़ सकते हो एंड उसका बैंड बजा सकते हो। मैं अपने फ़ोन को जब भी अनलॉक करता हूँ ना तो ये कुछ इस तरह से डायनेमिकली एनिमेशन में वॉलपेपर ओपन होता है जो दिखने में काफ़ी ज़्यादा कूल लगता है। एंड जब भी मैं अपने फ़ोन को चार्जिंग में कनेक्ट करता हूँ तो ये कुछ इस तरह से एनिमेशन क्रिएट होता है एंड उसके साथ साथ यहाँ पर एक वॉइस भी क्रिएट होता है जो सुनने में काफ़ी ज़्यादा क्रेजी लगता है। एंड इसके अलावा आपको इस एप्लीकेशन में बहुत सारे सुपरफुल वॉलपेपर्स देखने को मिल जाएंगे जो कि आप अपने मूड के हिसाब से, अपने पर्सनालिटी के हिसाब से उसको सेट कर सकते हो। यहाँ पर आपको जो भी पसंद है ना उसको सिलेक्ट करो एंड यहाँ पर उसको चेकआउट करो एंड यहाँ पर अप्लाई पर टैप करके यहाँ पर आप अपना होम स्क्रीन में सेट करना चाहते हो या फिर होम स्क्रीन लॉक स्क्रीन में दोनों में सेट करना चाहते हो वो सिलेक्ट कर लेना, that's it, आपका सेट हो जाएगा। एंड जब भी अपने फ़ोन को अनलॉक करोगे तो ये कुछ इस तरह से डायनेमिकली वॉलपेपर एनिमेशन में ओपन होता है जो दिखने में काफ़ी ज़्यादा कूल लगता है। एंड यहाँ पर जब चार्जिंग में कनेक्ट करोगे तो यहाँ पर आपको एक साउंड इफेक्ट भी क्रिएट होगा एंड यहाँ पर से कूल एनिमेशन भी क्रिएट होगा जो दिखने में काफ़ी ज़्यादा क्रेजी लगता है। तो इसको डेफिनेटली से ट्राई करना एंड इससे आप अपने फ़ोन को एक बहुत ही अच्छा और प्रो लेवल वाली ये कस्टमाइज़ कर सकते हो। ओके, तो आप देख सकते हो कि मैं अपने फ़ोन को जैसे ही डाउन फ्लिप करता हूँ ना तो यहाँ पर स्क्रीनशॉट कैप्चर हो जाता है एंड ये बहुत ही ईजी मेथड है स्क्रीनशॉट कैप्चर करने का। आपको कोई भी वॉल्यूम बटन प्रेस करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इस सीक्रेट ट्रिक को अप्लाई करने के लिए आपको चले जाना है प्ले स्टोर में, यहाँ पर सर्च करना Macrodroid, इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना। इसके बाद इसको ओपन करना, यहाँ पर आपको टेम्पलेट वाली ऑप्शन पर टैप करना है, यहाँ पर सर्च पर टैप करना, यहाँ पर आपको सर्च करना है, क्या करना है, स्क्रीनशॉट बाय बिजी बॉट। यहाँ पर सर्च करने के बाद यहाँ इंटर हो जाना, यहाँ पर जस्ट टैप करना एंड उसके बाद कॉन्फ़िगर पर टैप करना। यहाँ पर से आप अपने मेथड को सेलेक्ट कर लेना कि आपको डाउन फ्लिप करने पर स्क्रीनशॉट कैप्चर हो या फिर अप फ्लिप करने पर ये स्क्रीनशॉट कैप्चर हो, वो सिलेक्ट करने के बाद ऐड मैक्रो पर टैप कर देना, that's it, आपका ये ऐड हो जाएगा। एंड उसके बाद अपने फ़ोन को जब भी डाउन फ्लिप करोगे या फिर आपने जब अप सेट किया तो अप फ्लिप करोगे तो यहाँ पर आपके फ़ोन में स्क्रीनशॉट कैप्चर हो जाएगा, जो कि काफ़ी ज़्यादा ईजी मेथड है स्क्रीनशॉट कैप्चर करने का। तो डेफिनेटली से इस ट्रिक को आप अपने फ़ोन में अप्लाई करना और यूज़ करना, और कैसा लगा ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना।
दोस्तों मैं अपने फ़ोन में यहीं पर से किसी भी एप्लीकेशन को ओपन कर सकता हूं एंड किसी भी एप्लीकेशन को क्लोज किए बिना यहीं पर से मैं ऐप ड्रॉअर को भी ओपन कर सकता हूं एंड किसी भी एप्लीकेशन को सिलेक्ट करके उसे ओपन कर सकता हूं, जिससे मेरा जो मल्टीटास्किंग है ना वो काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाती है। उसके लिए आपको एक सीक्रेट एप्लीकेशन डाउनलोड करने की जरूरत पड़ेगी, जिसका डाउनलोड लिंक आपको मिल जाएगा मेरे टेलीग्राम चैनल पर। तो वहां से जाकर के इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना। इस सीक्रेट एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने के बाद इसको ओपन करके सेट एज डिफॉल्ट कर देना एंड उसके बाद आपके फ़ोन में ऑटोमेटिकली नीचे में इस टाइप का डॉक शो होगा एंड यहाँ पर से खुद से आप सारी चीज़ें कस्टमाइज कर सकते हो, जैसे कि रिसेंट एप्लीकेशन कितने शो होंगे वो यहाँ पर से सेट कर सकते हैं। यहाँ पर डॉक का थीम आप लाइट और डार्क सेट कर सकते हो एंड भी बहुत कुछ। एंड उसके साथ साथ आपको इस एप्लीकेशन के सारे परमिशंस अलाउ कर देनी है, तभी ये आपके फ़ोन में वर्क करेगा। एंड दोस्तों इस सीक्रेट हैक के बाद आपका जो मल्टीटास्किंग है ना वो काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाएगी एंड आपका टाइम भी बहुत बचेगा। तो आप भी डेफिनेटली से इस एप्लीकेशन का ट्राई ज़रूर करना। ओके, तो अब हम बात कर लेते हैं कि अगर कोई भी पर्सन मेरे फ़ोन में इंस्टाग्राम या फिर व्हाट्सएप एप्लीकेशन को ओपन करने की कोशिश करता है तो कुछ इस तरह से पॉपअप शो होता है, जहां पर बोलता है कि भाई ये एप्लीकेशन ऑटोमेटिकली क्रैश हो चुका है, बट ऐसा कुछ नहीं है। इस सीक्रेट ट्रिक को आप भी अप्लाई कर सकते हो अपने फ़ोन में। तो उसके लिए आपको प्ले स्टोर से इस सीक्रेट एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना। इंस्टॉल करने के बाद इसको ओपन करना, यहाँ पर से आपको इसके सारी परमिशंस अलाउ कर देनी है। करने के बाद यहाँ पर प्लस वाले आइकॉन पर टैप करना है। यहाँ पर जिस भी एप्लीकेशन में इस टाइप का लॉक लगाना चाहते हो जस्ट इसको सेलेक्ट करके यहाँ पर जस्ट इनेबल कर दो। इनेबल करने के बाद बैक आना है, यहाँ पर आपको फेक के बटन पर टैप कर देना है। That's it, आपका काम हो जाएगा। एंड कोई भी पर्सन आपके एप्लीकेशन को ओपन करेगा ना तो कुछ इस तरह से पॉपअप शो हो जाता है, भाई यहाँ पर ये एप्लीकेशन ऑटोमेटिकली क्रैश हो चुका है। बट अगर आपको नॉर्मली यूज़ करना है ना तो यहाँ पर ओके के बटन पर 2 सेकंड तक होल्ड करो एंड उसके बाद आपको यहाँ पर अपना पासवर्ड इंटर कर देना है। That's it, आपका एप्लीकेशन ऑटोमेटिकली ओपन हो जाएगा एंड आप इसको नॉर्मली यूज़ कर सकते हो। एंड इस ट्रिक की मदद से आप अपने व्हाट्सअप को ही नहीं अपने फ़ोन में सारे एप्लीकेशन को दूसरे के साथ सेफ रख सकते हो।
ओके, तो अगर आप इस वीडियो को अभी भी यहाँ तक देख रहे हैं तो I hope कि काफ़ी ज़्यादा एंजॉय कर रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा पसंद आ रही है ये वीडियो। अगर वीडियो अच्छी लगी, हेल्पफुल हुई हो तो फटाफट वीडियो को लाइक कर दो एंड अगर आप चैनल पर नए हो तो क्या कर रहे हो, फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। यहाँ पर आपको ऐसे कंटेंट मिलती है हमेशा मिलती रहेंगी। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। Thank you so much video को एंड तक देखने के लिए। मिलते हैं तब तक के लिए नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.